हम सब के प्रिय, भगवान शिव का जन्म नहीं हुआ है, वे शवेन संभू हैं, लेकिन पुरानों में उनकी उत्पत्ती का विवरण मिलता है, विश्नु पुरान के अनुसार ब्रह्मा भगवान, विश्नु की नाभी कमल से पैदा हुए जबकी, शिव भगवान विश्नु क माथे के तेज से उत्पन हुए बताए गए हैं, विश्नु पुरान के अनुसार माथे के तेज से उत्पन होने के कारण ही शिव हमेशा योग मुद्रम में रहते हैं, श्रीमत भागवात के अनुसार, एक बार जब भगवान विश्नु और ब्रह्मा अहनकार से अभिभूत तो स्वयम को श्रेष्ट बताते हुए लड़ रहे थे। तब एक जलते हुए खंभे से भगवान शिव प्रकट हुए। विश्नु पुरान में वर्नेच शिव के जन्म की कहानी। शायत भगवान शिव का एक मात्र बाल रूप वर्नन है। इसके अनुसार ब्रह्मा को एक बच्चे की जरूरत थी। उन्होंने इसके लिए तपस्या की। तब अचानक उनकी गोद में रोते हुए बालक शिव प्रकट हुए। ब्रह्मा ने बच्चे से रोने का कारण पूछा तो उसने बड़ी मासुमियत से जवाब दिया की। उसक कोई नाम नहीं है इसलिए वह रो रहा है। क्या आप जानते हैं भगवान शिव के दसरुद्रावता हैं तब ब्रह्मा ने शिव का नाम रूद्र रखा जिसका अर्थ होता है रोने वला। शिव तब भी चुप नहीं हुए। इसलिए ब्रह्मा ने उन्हें दूसरा नाम पर शिव को नाम पसंद नहीं आया और वे फिर भी चुप नहीं हुए। इस तरह शिव को चुप कराने के लिए ब्रह्मा ने आठ नाम दिये और शिव आठ नाम उप्रूद्र, शर्व, भाव, उब्रक, भीम, पशुपति, इशान और महादेव से जाने गए शिव पुरा विश्नु पुरान की एक पौरानिक कता है। इसके अनुसार जब धरती आकाश पाताल समेथ पुरा भ्रहमान जल्मगन था। तब ब्रह्मा, विश्नु और महेश्ट शिव के सिवा कोई भी। देव या प्रानी नहीं था। तब केवल विश्नु ही जल सतह पर अपने शिव जी प्रकट हुए। ब्रहमा ने उन्हें पहचानने से इंकार कर दिया। तब शिव के रूप जाने के भई से भगवान विश्नु ने डिव्य द्रिश्टी प्रदानकर ब्रहमा को शिव की याद दिलाई। ब्रहमा को अपनी गलती का एहसास हुआ। और शिव मानते हुए उन्होंने उनसे अपने पुत्र रूप में पैदा होने का आशिरवाद। मानगा। शिव ने ब्रहमा की प्रार्थना स्वीकार करते हुए उन्हें यह आशिरवाद प्रदांक किया। जब ब्रहमा ने स्विश्टी की रचना शुरू कि तो उन्हें एक का आशिरवाद ध्यान आया अताह ब्रह्माने तपस्या की और बालक्षिप बच्चे के रूप में उनकी गोड में प्रकट हुए